हर इंसान के कुछ ना कुछ गोल्स होते हैं, चाहे वो हो रिटायरमेंट का गोल, घर खरीदने का, गाड़ी खरीदने का। ऐसे गोल्स के लिए हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि हमें कितना पैसा चाहिए। आप किसी गोल की कीमत अगर आज लगाते हो तो ये ज़रूरी नहीं है कि जब उसका टेन्योर आना हो, यानी कि अगर दस साल के बाद आपको एक घर खरीदना हो तब भी उसकी कीमत उतनी ही हो। मान लीजिए आपने सोच लिया है कि आपको एक घर खरीदना है दस लाख रुपए का, लेकिन बीस साल बाद या दस साल बाद उस दस लाख रुपए की कीमत जो है वो बढ़ चुकी होगी। इस पूरी चीज़ में हम कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर हम कितने पैसे जुटाएं, कितना मंथली इन्वेस्टमेंट करें ताकि वो दस लाख रुपया या बीस लाख रुपया जो भी आपका गोल है उसे अचीव कर सके। इस पूरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैंने एक सिंप्लीफाइड कैलकुलेटर बनाया है आप सबके लिए, और मैं आपको इस video में बताने वाला हूं कि ये कैलकुलेटर कैसे काम करता है, कैसे आप इसमें अपने फाइनेंशियल गोल्स की सही कीमत जान सकते हो और उसके लिए आपको कितना निवेश करना चाहिए हर महीने। तो इस चैनल पे इसी तरह फाइनेंशियल टॉपिक्स में सिंप्लीफाई करता रहता हूं। अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो Subscribe जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट प्राप्त हो सके।
तो ये goal planner मैंने बनाया हुआ है एक्सेल में। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो ईयर्स टू गोल मैंने लिखा हुआ है थर्टी फाइव। मैं यहाँ पे मान रहा हूँ कि आप अगर एक पच्चीस साल के अभी व्यक्ति हो तो आपकी रिटायरमेंट एज हो जाएगी सिक्सटी ईयर्स की, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे थर्टी फाइव रखा हुआ है। और उस हिसाब से अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट स्टार्ट डेट यहाँ पे कोई भी डेट लिख सकते हैं, मान लीजिए दस मई अगर मैं लिखता हूँ तो गोल की जो डेट होगी मेरी वो हो जाएगी एक मई दो हज़ार चौपन की। तो इस हिसाब से खुद ही कैलकुलेट कर देगा आपकी गोल डेट। आपको केवल और केवल सिर्फ येलो सेल्स ही फिल करने हैं, ग्रीन सेल्स आपको फिल नहीं करने हैं। प्रेजेंट कॉस्ट अगर मैं डालता हूँ एक करोड़ रुपए और इन्फ्लेशन को मैं रखता हूँ छः परसेंट। इन्फ्लेशन आप चेक कर सकते हो कि कितना है, उस हिसाब से डाल सकते हो। मैंने एक हाइपोथेटिकल फिगर डाली हुई है छः परसेंट, क्योंकि ये इतनी लंबी अवधि के लिए है तो I am sure ये बारह परसेंट से तो ज़्यादा ही रिटर्न आपको बना के देगा। लेकिन अगर हम बारह परसेंट का रिटर्न भी पकड़ते हैं तो हमारी जो फ्यूचर कॉस्ट है वो हमें करीबन पौने आठ करोड़ रुपए की रहेगी और इतने पैसे हमें चाहिए। अगर आज के टाइम पे आपको लगता है जो भी चीज़ें एक करोड़ रुपए के अमाउंट से जो भी ज़रूरतें आपकी पूरी हो सकती है तो आपके रिटायरमेंट तक उस एक करोड़ का जो अमाउंट है उसकी वैल्यू जो हो जाएगी वो करीबन पौने आठ करोड़ रुपए हो जाएगी। अमाउंट इन्वेस्टेड सो फार, ये कॉलम मैंने रखा है कि अगर आपने कोई ऐसा अमाउंट अभी भी इन्वेस्टमेंट कर रखा हो, जैसे कि आपने कोई निवेश शुरू कर रखा है तो वो अमाउंट आप यहाँ पे डाल सकते हो। उस पर आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है वो यहाँ पे डाल सकते हो। उसकी फ्यूचर वैल्यू जो है वो भी आपको ये कैलकुलेट करके बता देगा। एनुअल आप क्या इंक्रीमेंट कर सकते हो अपने मंथली इन्वेस्टमेंट में, तो यहाँ पे मैंने रखा है दस परसेंट, यानी कि आप जो भी इन्वेस्टमेंट आप शुरू करोगे उसमें मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ और मैं आपको रिकमेंड भी करूंगा कि आपको हर साल दस परसेंट का उसमें इंक्रीमेंट करना चाहिए। मान लीजिए आप इन्वेस्टमेंट शुरू कर रहे हो एक हज़ार रुपए की, तो अगले साल से उस इन्वेस्टमेंट में आपको दस परसेंट ऐड करना है, यानी कि ग्यारह सौ रुपए की इन्वेस्टमेंट करनी है हर महीने। तो ये when investment are made, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉलम है दोस्तों, यहाँ पे वन रखना है। अगर आप एस I P शुरू कर रहे हो महीने के शुरुआत के दिनों में। अगर आप महीने के आखिर के दिनों में कर रहे हो तो इसको आप रख सकते हो जीरो। तो आप ये भी देख सकते हो कि इसमें कितना बड़ा डिफरेंस हो जाता है। इनिशियल मंथली इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड, या ये कॉलम आपको बताएगा कि आपको कितने की इन्वेस्टमेंट करनी है। तो जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा, चार हज़ार छह सौ इकतीस रुपये डाल के, यानी कि चार हज़ार छह सौ इकतीस रुपये निवेश करके आप पा सकते हो करीबन पौने आठ करोड़ रुपए। तो यही है उसकी सच्चाई। यहाँ पे मैंने सिर्फ कंसीडर किया है कि आपकी एज जो है वो पच्चीस साल की है। और मान लीजिए अगर आपकी एज थोड़ी ज़्यादा है, अगर आप चालीस साल के हो तो आपके पास सिर्फ बीस साल हैं आपको अपने गोल को अचीव करने के लिए। तो आप जो भी ईयर्स टू गोल इसमें ये कॉलम में आप फिगर डालोगे उसके हिसाब से ये कैलकुलेटर जो है वो कैलकुलेट कर देगा। अगर आपका गोल छोटा है तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप रेट ऑफ रिटर्न जो है उसको थोड़ा कम कर दीजिएगा। मतलब यहाँ पे इस केस में समझिए ग्यारह परसेंट में कर देता हूँ। और मैं आपको एक दूसरी ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ। अगर आप यूथ है, अभी अभी आपने जॉब शुरू की है और आप सोच रहे हो ठीक है इतना पैसा डाल के मेरे पौने आठ करोड़ बन जाएंगे, और इसको आप अभी शुरू नहीं कर रहे हो ये सोच के कि अभी मेरी जॉब जस्ट स्टार्ट हुई है, अब आप खर्चे करोगे, बहुत सारी चीज़ें लोगे, और यहाँ पे अगर आप उसको केवल पाँच साल के लिए भी पोस्टपोन करते हो तो आप देख लीजिए कितना बड़ा फर्क पड़ता है। जो चीज़ आप चार हज़ार छह सौ इकतीस रुपये में अचीव कर सकते हो उसके लिए आपको भरने पड़ेंगे नौ हज़ार एक सौ बयालीस रुपये। तो अगर आप एक साल के लिए भी इसको पोस्टपोन करते हो तो भी आप देखिए करीबन छह सौ रुपये का इसमें फ़र्क आ जा रहा है। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी आप इसको बिल्कुल भी पोस्टपोन ना करें, जल्द से जल्द इन्वेस्टमेंट शुरू करें ताकि आप अपने रिटायरमेंट का कॉर्पस अच्छे से जमा कर पाएँ। ये एक शीट है जिसको मैंने ऐसे गोल का नाम दे रखा है रिटायरमेंट। आपके अलग-अलग गोल्स भी हो सकते हैं। मान लीजिए आपने प्लान कर रखा है कि आपको कोई घर खरीदना है, मैं उसका भी आपको डेमो करके दिखा लेता हूँ। आप अगर ये सोच रहे हो कि दस साल में आपको कोई घर खरीदना है, उसकी आपने आज इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर ली है दस मई को, और गोल डेट उसकी आप रख रहे हो सात मई दो हज़ार उनतीस की, क्योंकि मैंने दस साल रखा है इसीलिए खुद ही कैलकुलेट कर रहा है। आज हो सकती है उस घर की कीमत हो तीस लाख रुपए, तो आपको ये बता देगा कि आगे चल के यानी कि दस साल बाद जो घर आज आपको पसंद आ रहा है तीस लाख रुपए का, उसकी फ्यूचर वैल्यू हो सकती है उनसठ लाख रुपए। तो इसमें आप देखोगे कि इन्फ्लेशन मैंने सात परसेंट रखा है, हालांकि रियल एस्टेट में हम थोड़ा इसको कम कर सकते हैं, मैं इसको चार परसेंट रखता हूं तो भी आप देख रहे हो कि चौवालीस लाख रुपए आपके जो घर की कीमत है वो होगी आगे चल के दस साल बाद, जो घर आज आपको तीस लाख का पसंद आ रहा है। यहाँ पे मैंने आठ परसेंट का रेट ऑफ रिटर्न रखा हुआ है। अमाउंट इन्वेस्टेड सो फार मैंने जीरो कंसीडर किया है, ये मैं अज्यूम कर रहा हूँ, आप डाल सकते हो। मान लीजिए अगर आप बोल रहे हो मैंने ऑलरेडी एक लाख रुपया निवेश कर रखा है जिसपे you know सात परसेंट की एफ डी वगैरह पे, तो आपको दो लाख का सपोर्ट वहां से भी आ जाएगा। लेकिन अगर हम अज्यूम करते हैं जीरो, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमें तेईस हज़ार छह सौ पचास रुपये के आसपास का अमाउंट जुटाना पड़ेगा अपने इस गोल को पूरा करने के लिए। तो ऐसे आप कितने भी गोल्स यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके बाद गोल प्लानर ये आपका पूरा डैशबोर्ड होगा जो आपको दिखाएगा कि आपके कितने गोल हैं, आपकी उसकी क्या स्टार्ट डेट है, आपके कितने गोल के जो आपने ईयर्स चुने हैं वो कितने पड़े हैं, उसकी प्रेजेंट कॉस्ट कितनी है, उसकी फ्यूचर कॉस्ट कितनी होने वाली है और आपको कितना मंथली इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है और आपका जो ये अमाउंट है वो आपको कब मिलेगा। तो इस तरह से ये डैशबोर्ड आपको सब कुछ दिखा देगा। आपको इसमें एडिट कुछ भी नहीं करना है। तीन गोल्स के लिए मैंने ये बनाया हुआ है। अगर आपको ज़्यादा चाहिए आप जस्ट कॉपी पेस्ट कर सकते हो। फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो comment पे ज़रूर लिखिए, मैं आपकी हेल्प कर लूँगा। चैनल को Subscribe करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पे मैंने लिंक दे रखी है इस चैनल पे। इसी तरह से मैं बहुत सारे फाइनेंशियल कैलकुलेटर्स लाता रहता हूँ, बहुत सारे फाइनेंशियल टॉपिक्स के बारे में बात करता रहता हूँ ताकि आप फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस को सबसे जल्दी और सबसे अच्छे तरीके से अचीव कर सकें।
तो उम्मीद करता हूँ आपको इस video से कुछ ना कुछ वैल्यू प्रोवाइड हुई होगी। आप ये जो एक्सेल का मैंने आपको कैलकुलेटर दिखाया, गोल प्लानर दिखाया, आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने लिंक जो है इसकी डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आपको जस्ट वहाँ पे क्लिक करना है, डाउनलोड करना है और इस तरह इस एक्सेल की मदद से आप अपने गोल्स का प्रिपरेशन कर सकते हो, अमाउंट जान सकते हो कि कितना आपको मंथली निवेश करना है और आप ये भी जान सकते हो कि इन्फ्लेशन का उस पर क्या असर पड़ने वाला है। चैनल को Subscribe करने के बारे में बिल्कुल नहीं भूलिएगा, इसको शेयर भी कीजिएगा video को आगे, ताकि आपके जो भी मित्र हैं, दोस्त हैं, आपके जो रिलेटिव्स हैं, वो भी जान पाए कि कैसे गोल प्लानिंग कर सकते हैं वो इस एक्सेल के मदद से। और आप comment में भी ज़रूर लिख के मुझे बताइए कि आपको ये एक्सेल गोल प्लानर कैसा लगा है। जल्द मिलते हैं एक, एक और अलग video के साथ।